दोस्तों fortuner के सेगमेंट में एक और गाड़ी लॉन्च होने वाली है निसान एक्स ट्रेल नाम से, जो कि fortuner को टक्कर दे सकती है, ऐसी बात हो रही है। लेकिन अब ये टक्कर देगी नहीं देगी उसके बारे में तो आगे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि ये गाड़ी कैसे होने वाली है, क्या प्राइस होगी और क्या सच में इसको fortuner के जगह पे खरीदा जा सकता है। सबसे पहले इसके लुक डिजाइन की बात करते हैं तो फ्रंट साइड में आपको वी शेप ग्रिल मिलता है, स्प्लिट हेडलाइट्स मिलती है और इसके ग्रिल में आपको निसान का लोगो मिलता है, जहां पर आपको एडास सेंसर मिलेंगे। अब वैसे इसके लुक की बात करें तो फ्रंट से अच्छी लगती है और साइड से डिसेंट लगती है, लेकिन बैक साइड में उतना लुक मतलब खास नहीं लगा। ओवरऑल एक मतलब डिसेंट लुक लगता है इसका। उसके बाद 18 या फिर 19 इंच के आपको एलॉय ऑप्शन मिलेंगे। अगर इसकी साइज की बात करें तो fortuner से इसका कंपैरिजन हो रहा है, लेकिन साइज इसकी fortuner जितनी नहीं है, साइज इसकी XUV700 जितनी बोल सकते हो। हाँ, ये भी सेवन सीटर ऑप्शन में आएगी। हाँ, लेकिन इसमें कैप्टन सीट का ऑप्शन नहीं होगा, बेंच सीट मिलेगी सेकंड रो में। अब बाहर से दिखने में चाहे लोगों को ये डिसेंट कार लगे, लेकिन इसका इंटीरियर मुझे तो काफी अच्छा लगा, जहां पर आपको दो बारह इंच की स्क्रीन मिलती है, इंफोटेनमेंट सिस्टम और digital instrument cluster, wireless charging का भी सपोर्ट है, panoramic sunroof, dual zone climate control, cruise control जैसे फीचर मिलेंगे। अब ये गाड़ी एक हाइब्रिड कार होने वाली है, जिसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, माइल्ड हाइब्रिड और सुपर हाइब्रिड। अगर हम माइल्ड हाइब्रिड की बात करते हैं तो जिसमें आपको 1.5 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि प्रोड्यूस करेगा 160 हॉर्स पावर और सीवीटी गियर बॉक्स होने वाला है, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन होगा और ये गाड़ी फोर बाय फोर में आएगी। कंपनी क्लेम करती है कि माइल्ड हाइब्रिड वेरिएंट के साथ आपको 13 किलोमीटर की माइलेज मिलेगी, लेकिन जो सुपर हाइब्रिड वेरिएंट है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जिसमें आप फ्यूल भर सकते हो लेकिन गाड़ी फ्यूल पे नहीं चलेगी। गाड़ी पे आप फ्यूल भरोगे बैटरी को चार्ज करने के लिए, जिस पर ये गाड़ी चलेगी। मतलब आपको बाहर से गाड़ी को चार्ज करने की जरूरत नहीं है, ये फ्यूल पे चार्ज हो जाएगी, जिसमें आपको 20 किलोमीटर की रेंज क्लेम की जा रही है कंपनी की तरफ से। अब उससे तो कम ही होने वाली है, लेकिन 15 पकड़ के चलते हैं। अब अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये बाहर 25 लाख के करीब मिलती है, लेकिन इंडिया में इसकी प्राइस 40 लाख से 45 लाख एक शोरूम बताई जा रही है, जो कि 50 लाख के ऊपर तो जाएगी ऑन रोड। अब इसके पीछे रीजन ये है कि ये सीबीयू इंपोर्ट की जाएगी, मतलब पूरी तरह से गाड़ी बाहर से बनकर इंडिया में आएगी। सीकेडी के थ्रू आती तो बढ़िया रहता कि पार्ट्स बाहर से आ रहे और यहाँ पर असेंबल किया जा रहा है और थोड़ा सा टैक्स कम लगता है, जिसकी वजह से प्राइस और कम हो जाती है और हो सकता है जिसकी वजह से ये 40 लाख के नीचे मिलती, जिसकी वजह से काफी सारे लोग इस गाड़ी में इंटरेस्ट शो करते हैं। अब इंटरेस्ट तो वैसे भी हो सकता है कि अभी भी लोग कर सकते हैं, क्योंकि जापानीज ब्रांड है और टोयोटा भी एक जापानीज ब्रांड है जहां से fortuner आती है, तो जापानीज ब्रांड के ऊपर लोगों का ट्रस्ट रहता है। देखते हैं अभी आपका क्या थॉट है इस गाड़ी के ऊपर, आप कमेंट में बता सकते हो। और बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। हाँ, और ये गाड़ी सितंबर में लॉन्च होने वाली है।